हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत इस नई वीडियो में। आज की सुन बात करने वाले हैं Indian Navy Tradesman का जो है ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिल करेंगे। इसका जो है ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है, देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये इसका जो है लॉगिन पोर्टल है, यहीं से आपको रजिस्ट्रेशन करना है और फॉर्म को अप्लाई करना है। 21 फरवरी से फॉर्म फिलअप स्टार्ट है और 20 मार्च 2022 तक जो है आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। काफी कमाल की वैकेंसी है फ्रेंड्स, 1500 से ज्यादा पोस्ट पे अलग अलग ट्रेड वाइज यहाँ पे आपको वैकेंसीज देखने को मिलेगी, जो कि देख सकते हैं electrical fitter, electro plater, engine fitter, ये जो है ट्रेड्समैन की वैकेंसी है। इसमें आपको जो है दसवीं के साथ साथ उस ट्रेड में अगर आपने जो है सर्टिफिकेट करा है और अगर आप जो है यहाँ पे ऑलरेडी स्किल्ड हैं तो ही आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे, जो कि यहाँ पे Indian Navy के ऑफिशियली वेबसाइट से जो फॉर्म को फिल करना है। तो मैंने ऑलरेडी डिटेल में वीडियो बनाया है, अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी वीडियो इसके ऊपर बना दिया है। तो ये है इसका ऑनलाइन का पोर्टल जहां से आपको फॉर्म को फिल करना है। सबसे पहले इस लिंक पे आने के लिए, इस पोर्टल पे आने के लिए मैंने जो है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिफेंस जॉब पोर्टल का जो है आपको दे दिया है। आप देख सकते हैं one of the best website है डिफेंस रिलेटेड आपको वैकेंसी सर्च करने के लिए। यहाँ पे आपको नेवी वाला सेक्शन खोजना है और यहाँ पे आपको तीन नंबर मिल जाएगा Indian Navy Tradesman Recruitment 2022। आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको जो है एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई का, देख रहे हैं अप्लाई ऑनलाइन का इक्कीस तारीख, इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है इस तरह से जो है इसका ऑनलाइन का पोर्टल खुल जाएगा। अब यहां से आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। ये सिंपल जो है आपको छह स्टेप्स बताए गए हैं, समझिएगा कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। सारा डाउट्स यहाँ पे क्लियर हो जाएगा अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं कि कौन लोग अप्लाई कर सकता है, कौन लोग अप्लाई नहीं कर सकता है। तो आप यहाँ पे देखिए ताकि आपको सभी चीजें समझ में आएगी। अब आपको सबसे पहले यहाँ पे देखिए कैंडिडेट्स लॉगिन का ऑप्शन बना हुआ है, आप यहाँ पे रजिस्टर वाले बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे इस तरह से जो है आपको कैंडिडेट्स रजिस्ट्रेशन का फॉर्म खुलेगा। यहाँ पे आपको जो है अपना नाम लिखना है, अपना डेट ऑफ बर्थ लिखना है, अपना ईमेल आईडी लिखना है, अपना मोबाइल नंबर लिखना है और सेंड ओटीपी पे आपको जो है क्लिक करना है। जैसे फ्रेंड्स आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करते हैं, आपके उस मोबाइल पे जो ओटीपी जाता है, आपको जो है ओटीपी यहाँ लिखना होता है और वेरीफाई एंड रजिस्टर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं बोला गया कि आपका सक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन हो चुका है। आपको जो है एक मेल भी किया गया है, आपके मेल आईडी पे जो आपने मेल आईडी दिया हुआ है, now you can log in using log in ID. Log in ID आपका जो है ये यहाँ पे शो होगा और पासवर्ड भी इसके अंदर आपको शो होगा। तो आप एक बार जो है इसे नोट जरूर कर लेंगे। अगर रेयर केस में आपको मैसेज नहीं आता है तो फिर आपको जो यहाँ पे दिक्कत होगी, तो आप जो है यहाँ ओके करने से पहले एक बार इसे स्क्रीनशॉट जरूर ले लेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने जो यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लिया है, स्क्रीनशॉट लेने के बाद सब आपको यहाँ पे होम पे आ जाना है। होम पे आने के बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे आपको लॉगिन करना है। लॉगिन आईडी पासवर्ड आपको स्क्रीन पे दिखा था, वही आप लॉगिन आईडी पासवर्ड यूज करेंगे और लॉगिन करेंगे। जैसे फ्रेंड्स आप लॉगिन आईडी पासवर्ड लिख के लॉगिन करेंगे, यहाँ पे इस तरह से आप लॉगिन हो जाएंगे। सबसे पहले पूछ रहा है I am an Indian national, आपको ये टिक करना है। और यहाँ पे देखिए आपको लॉग आउट का भी ऑप्शन बना हुआ है, तो इसे आप समझ जाइएगा कि आप लॉगिन हो चुके हैं। तो आप इसको टिक करेंगे। टिक करते बाद से यहाँ पे आपको जो है फॉर्म खुल के आ जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं आपका mobile number, email ID, date of birth, registration किस दिन आपने करा है यहाँ पे शो होगा।
यहाँ पे आपका नाम भी शो होगा। यहाँ पे आपको अपना फादर्स नेम, यहाँ पे आपको मदर्स नेम लिखना है। यहाँ पूछ रहा है क्या आपने अपना मैट्रिक बाद जो है कोई भी नाम चेंज किया है, अगर किया है तो यस करेंगे, नहीं किया है तो यहाँ पे नो करेंगे। फिर आपको नीचे आनी है, फिर पूछ रहा है कि जो date of birth is matriculation certificate same है, आपको यहाँ पे यस कर देना। मतलब पूछ रहा है कि आपका मैट्रिक का जो सर्टिफिकेट पे जो डेट ऑफ बर्थ है सेम सेम है, आपको यस करना है। यहाँ पे बोला गया कि मैरिड है कि अनमैरिड है। अब यहाँ फ्रेंड्स पूछ रहा है नेटिव स्टेट, आपका जो है ओरिजिन स्टेट कहाँ से आप बिलोंग करते हैं, अपना राज्य का नाम चूज करेंगे जहां से आप बिलोंग करते हैं। रिलीजन यहाँ पे आपको बतानी है, हिंदू मुस्लिम क्या है, जेंडर बताएंगे, मेल है कि फीमेल है, जो भी आपका जेंडर है यहाँ पे आप अपना चूज करेंगे तो मेल फीमेल दोनों लोग आवेदन कर सकते हैं। नेशनलिटी ऑलरेडी इंडियन यहाँ पे चूज करना है। आइडेंटिफिकेशन मार्क्स ओनली वन, मतलब जो है एक आपको बॉडी में पहचान बताना है कि आपका बॉडी का क्या पहचान है, जैसे तिल का निशान, कटा का निशान या बर्न का निशान, जला का निशान हो सकता है, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ लिख देंगे। फिर अपना आधार नंबर लिखेंगे। फिर यहाँ पे आपको प्रेजेंट एड्रेस लिखना है, जो भी आपका प्रॉपर एड्रेस है अच्छे से, address line one, line two, line three, यहाँ सिटी का नाम अपना डिस्ट्रिक्ट या सिटी जो भी आप यहाँ लिखेंगे। फिर अपना फिर से राज्य का नाम चूज करेंगे। यहाँ पे आपको आ जाएगा अपना डिस्ट्रिक्ट चूज करने का ऑप्शन, तो जहां से भी आप बिलोंग करते हैं अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम चूज करेंगे अकॉर्डिंग टू स्टेट, यहाँ पे हर एक डिस्ट्रिक्ट आएगा। फिर आपको पिन कोड, जो भी आपका एरिया का पिन कोड है यहाँ पे आप क्या करेंगे अपना पिन कोड जो है अच्छे से लिखेंगे। फिर पूछ रहा है कि क्या आपका जो परमानेंट एड्रेस है सेम है प्रेजेंट की तरह, अगर ऊपर वाला जो भी एड्रेस आपने लिखा है प्रेजेंट में वो सेम सेम है परमानेंट की तरह, तो यस करेंगे तो सेम सेम यहाँ पे हो जाएगा, नहीं हो तो नो करेंगे तो आपको मैनुअली भी फिल करने का ऑप्शन यहाँ पे आएगा। अब यहाँ पे आपको जो है save and proceed for next step पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको आधार नंबर अपना लिखना है, जो कि मैंने आपको भूल गया बताना। जैसे फ्रेंड्स आप यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट करते हैं, अब आपको यहाँ पे जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है फिल करना है। यहाँ पे देखिए हमने बेसिक जानकारी फिल कर लिया, या ग्रीन टिक हो गया। अगला एडिशनल है, उसको से डॉक्यूमेंट्स अपलोड है, पांच नंबर पे आपको फाइनल करना है। अब यहाँ पे अपना जो है दसवीं क्लास की जो है जानकारी भरना है, जैसे बोर्ड का नाम, फिर यहाँ पे पासिंग ईयर, फिर आपका टोटल मार्क्स कितना है, कितना का है और कितना आपको ऑब्टेंट मतलब कितना आप गेन किया है मिला है, आपका परसेंटेज यहाँ पे बताना है। उसी तरह से अगर आपने बारहवीं क्लास करा है इफ कंप्लीटेड तो आप यहाँ पे भरेंगे। दसवीं क्लास तो भरना मैंडेटरी है हर हाल में, अगर आप बारहवीं किए हैं तो आप भरेंगे, नहीं किए तो इसे छोड़ देंगे। डिप्लोमा कोई सर्टिफिकेट है इफ कंप्लीटेड तो आप यहाँ भरेंगे, नहीं तो इसे छोड़ सकते हैं। डिग्री कोई किया है तो आप भरेंगे, नहीं छोड़ देंगे। तो इस तरह से आपको क्या करना है फ्रेंड्स, भर देना है। अब यहाँ पे आपको जो है नीचे में देखिए टेक्निकल क्वालिफिकेशन बोला गया है, टेक्निकल क्वालिफिकेशन अप्रेंटिसशिप डिटेल्स आपके पास होना चाहिए। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि आप जो है कहां पे किस नवल यार्ड में जो है आपने अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग किया हुआ। देखिए यहाँ पे वही लोग अप्लाई कर सकता है, इसे साफ साफ आप समझ लीजिए कि जो लोग ऑलरेडी दसवीं क्लास क्वालिफाई है, आईटीआई किया हुआ है, आईटीआई करने के बाद से ये देख रहे हैं ना नवल का जो है शिपयार्ड अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग होता है, स्कूल होते हैं होते हैं जहां पे आपको कई सारी चीजें सिखाई जाती है। विशाखापट्टनम है, मुंबई है, कोची है, करवर है। तो वहां से अगर आपने ऑलरेडी ट्रेनिंग लिया हुआ है तो आपको यहाँ पे जो है फॉर्म को अप्लाई करना है। अप्रेंटिसशिप का मतलब यही होता है कि आपको सरकार जो है छूट देती है। तो इसी केस में यहाँ पे देख सकते हैं आपको छूट मिल रहा है ना कि आप जो है केवल आवेदन कर सकते हैं जो लोग ऑलरेडी ट्रेनिंग लिया हुआ है, और लगभग लगभग उसमें सब कुछ सिलेक्शन हो ही जाता है। जो लोग ऑलरेडी अप्रेंटिसशिप का ट्रेनिंग लिए हुए हैं या ले रहे हैं वो यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो इसमें से आपको जो है चूज करना है कहाँ से आपने लिया हुआ है, प्लेस ऑटोमेटिक आ जाएगा। कब से कब तक आपने ट्रेनिंग लिया है, ट्रेनिंग का पीरियड क्या है। फिर आपसे पूछ रहा है कि are you possession of NCVT apprenticeship certificate, ये भी आपके पास होनी चाहिए, यस करेंगे। और यहाँ पे आपको जो है एनसीवीटी सर्टिफिकेट नंबर, मतलब आपका आईटीआई का जो सर्टिफिकेट है जिस भी ट्रेड का है वो यहाँ लिखेंगे। फिर आपका जो है लास्ट डेट ऑफ ट्रेनिंग, कब आपने जो है उसका जो एनसीवीटी सर्टिफिकेट का लास्ट डेट क्या है। फिर आपका token number allotment allotted in the apprenticeship school during training, आपको टोकन नंबर मिला होगा वो यहाँ पे आपको जो है लिखना है। अब यहाँ पे आपको जो है प्रीफरेंस ऑफ ट्रेड, आप कौन से जो है डेजिग्नेशन, मतलब जो आपका ट्रेड है, जैसे कि आपने, मैंने आपको बताया स्टार्टिंग में कि बहुत सारे यहाँ पे ट्रेड वाइज आपको वैकेंसीज देखने को मिलेगी, तो उसमें आपको प्रीफरेंस क्या देना है ये यहाँ पे पूछ रहा है। अप्रेंटिसशिप में आपका जो है कौन सा मेंशन करेंगे, आपका डेजिग्नेटेड, डेजिग्नेशन मतलब कौन से फील्ड से आप समझिए, इस तरह से इलेक्ट्रिशियन से हैं या रिगर से हैं, प्लम्बर से हैं, पाइप फिटर है या कारपेंटर है, ब्लैक स्मिथ है, जो आप हैं यहाँ पे अपना चूज को चूज करेंगे। फिर आपको जो है अप्लाई करने का ऑप्शन आएगा कि आप जो है फिटर्स अगर आप हैं तो इतने तरह के पोस्ट पे अप्लाई कर सकते हैं, इतने तरह के जो ट्रेड में अप्लाई कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आप कारपेंटर चूज करते हैं तो यहाँ पे देखिए दो तरह का आ रहा है आवेदन करने के लिए, तो अपने हिसाब से यहाँ चूज करेंगे और यहाँ चूज कर लेंगे। फिर यहाँ पे प्रेफरेंस ऑफ पोस्टिंग, पोस्टिंग यहाँ पे जो होगी वो चार जगह का यहाँ पे ऑप्शन मांग रहा है। जब आपकी फाइनल सिलेक्शन होगी तो कहाँ आप जाना चाहेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं मुंबई है, उसके बाद से इसके अंदर में कमांड के साउथर्न कमांड है, ईस्टर्न कमांड है, हेडक्वार्टर जो है वो यहाँ पे है। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे जो है चार प्रेफरेंस बारी बारी से जो है आपको बताना है। और उसके बाद यहाँ पे save and proceed for next step पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, आपको यहाँ पे कैटेगरी बताना है कि कौन सी कैटेगरी से आप अप्लाई कर रहे हैं, S C, S T, O B C. आप अपना कैटेगरी को जो यहाँ पे चूज करेंगे। फिर आप पूछ रहा है कि पर्सन विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटी, अगर आप विकलांग है तो यस नो में बताएंगे, एक्स सर्विसमैन है तो यस नो में बताएंगे, अगर आप सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं तो यस नो में आपको बताएंगे। फिर यहाँ पे आपको सेव एंड प्रोसीड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करनी है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए बोला गया अपलोडेड फोटो एंड सिग्नेचर। यहाँ पे आपको जो है सबसे पहले अपना फोटो सिग्नेचर को यहाँ पे अपलोड करनी है। तो जो भी आपका फोटो सिग्नेचर है यहाँ पे अपलोड करेंगे। यहाँ पे आपको बोला गया है कि आपको जो यहाँ पे passport size photo colour, colour जो है यहाँ पे, अ, व्हाइट बैकग्राउंड के साथ विदाउट एनी ऑब्स्टिकल, यहाँ पे व्हाइट बैकग्राउंड के साथ बोला गया फोटोग्राफ। और यहाँ पे आपको सिग्नेचर अपना अपलोड करनी है इस वाले सेक्शन में। और यहाँ पे आपको देखिए नीचे में, अ, डेट ऑफ बर्थ के तौर पे आप मैट्रिक का सर्टिफिकेट या बर्थ का सर्टिफिकेट दोनों में से कोई भी यहाँ पे अपलोड करेंगे। उसको से दसवीं क्लास का सर्टिफिकेट या मार्कशीट दोनों में से कोई आप यहाँ पे अपलोड करेंगे। फिर यहाँ पे आपको एनसीवीटी जो अप्रेंटिसशिप आपने ट्रेनिंग लिया हुआ है उसका सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करेंगे। फिर आपको एक आईडी प्रूफ अपलोड करना है, जिससे कि आधार कार्ड हो सकता है या ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है या पासपोर्ट भी हो सकता है या एनी कोई जो है वैलिड जो है गवर्नमेंट आईडी है वो आप यहाँ पे अपलोड करेंगे। फिर पूछ रहा है कि do you want to make your personal information avail the processing opportunity, आप यहाँ पे यस जरूर कर देंगे। और यहाँ पे आपको जो है नेक्स्ट स्टेप पे यहाँ पे जाना है, सेव एंड प्रोसीड। अगर आप चाहें बैक स्टेप पे जाने के लिए तो आप यहाँ पे बैक पे भी जा सकते हैं। आपको यहाँ पे सेव एंड प्रोसीड नेक्स्ट करना है। फ्रेंड्स हमने यहाँ पे फोटो सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड कर लिया है, बहुत ही आसान है। आप यहाँ पे इंस्ट्रक्शन पढ़ेंगे, बहुत ईजिली यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। 50 से 100 के बी के बीच बोला गया है और सिग्नेचर फोटो और यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स जो है 400 के बी से ज्यादा नहीं होनी चाहिए और पीडीएफ में होनी चाहिए, तो आप इजीली अपलोड कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको सेव एंड प्रोसीड करेंगे तो अगला स्टेज आ जाएगा, आपको प्रीव्यू आ जाएगा। मतलब ये कि आप एक बार अच्छे से मैच करें कि जो भी आपने जानकारी फिल करा है वो सब चीज सही है कि नहीं है। कोई भी मिस्टेक होगा तो आप उसे नीचे में सुधारेंगे। यहाँ पे देखिए आपको जो है सब चीज शो होता है। अब आपको यहाँ पे डिक्लेयर करना है। अगर आप एडिट करना चाहते हैं कोई भी चीज तो आप यहाँ पे सब एडिट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करके उसे एडिट कर लेंगे। नहीं एडिट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे, आपसे श्योर कराएगा, आपको यस कंफर्म पे क्लिक करना है। आपका यहाँ पे फॉर्म जो है फिल हो चुका है। अब आपको इसमें कुछ भी बदलाव नहीं कर सकते हैं और इसका लास्ट फाइनल स्टेज है आपका। आप नीचे में ऑप्शन देखेंगे, यहाँ पे आपको प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा। प्रिंट पे क्लिक करके आप इसका जो है हार्ड कॉपी अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। इस तरह से फ्रेंड्स आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। फॉर्म फिल करने के लिए आपको कोई भी एप्लीकेशन फी यहाँ पे नहीं देना है। अगर आप फ्रेंड्स डिटेल्स में इसकी जानकारी जानना चाहते हैं तो आप डिफेंस जॉब पोर्टल के माध्यम से जो जानकारी ले सकते हैं। आपको जो है इस पोर्टल पे हर एक वो जानकारी मिल जाती है जो आप यहाँ पे डिफेंस रिलेटेड जानकारी खोजना चाह रहे हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, आर्मी का सेक्शन है, नेवी का सेक्शन है, उसके बाद से डिफेंस अदर है, स्टेट पुलिस है, एयरफोर्स है, ऑफलाइन वैकेंसी है, दसवीं बारहवीं पास, मतलब केवल डिफेंस रिलेटेड जानकारी के लिए आप जो है defence job portal dot com को विजिट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।